अगर आज आप लोग फिर्स टैम मेरे चैनल पर विजिट किये तो हाइ माइनेम इस दिप्यानी और आप लोग देख रहे हैं डी व्लॉप्स पाई दिप्यानी आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं बॉद्धे आउटफिट्स के बारे में आपको विंटर में कैसे पताऊंगी जिसे कि आप लोग बॉद्धे में क्लासी भी लगो और काफी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगो और इंपक्पूल आपका बुद्धे हो तो चलिए देर ना करते हुए सीले चलते अपने वीडियो के तरफ पर अगर अभी तक आप लोगोंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने कि आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें अगर आप नी लें तक या थोड़ी से बिलो दनी ड्रेस परचेस करते हो वह आपको बहुत ही जादा अट्राक्टिव लुक देता है मैं आप लोगों कहूंगी कि आप स्ट्रेपलेस नेकलाइन का ड्रेस परचे करो वह भी बहुत ही जादा अट्राक्टिव लगता है और पाटी में आप अलग से भी लगोंगे काफी अच्छा लगता है अगर आप आप शोल्डर पहनते हो या स्ट्रेपलेस पहनते हो तो काफी जादा अट्राक्टिव भी लगता है और आपको बहुते पर एक स्पेश परचस करो, प्लेन ड्रेस तो हर को ही पहनता है, आप टेक्शर ड्रेस पहनो वह भी बहुत ही जादा अट्राक्टिव लुक देता है, उसके साथ आप प्लाकफॉर्म हील्स पहनो, जो कि आपके लोग को पुरा कम्प्लीट करता है और आपको बहुत ही जादा कि आपको मिनी ड्रेसेज वियर करने चाहिए, क्यूट मिनी ड्रेसेज जो होते हैं, वो हर सीजन के लिए पॉफेक्ट होता है, हर सीजन में आपका लोग बहुत ही जादा अट्राक्टिव लगेगा, अगर आप विंटर में वियर कर रहे हो, तो विंटर में आप उसके करना चाहते हो, तो समर में, शो यूर लेक्स और न्यूट कलर की हील्स पहनो, होत ही जादा अट्राक्टिव लगता है, और सम एक्जिजरी भी आप उसके साथ यूस कर सकते हो, वो भी आपके लुप को पूरा कंप्लीट पकेज बनाता है, थार्ड इस मैक्सी ड्रेसे, मैक आपको गर्मी भीना अलगे, आप कमफर्टेबल भी रहो और एक्त्राक्टिव भी लगो, बर्दे गल्यों तो अविसली आपको इस्पेशल फील होना चाहिए, तो आप ऐसे पैबरिक चूज करो, जो कि आपको कमफर्टेबल भी रहे, और आप अट्राक्टिव भी लगो, मैं काऊंगी कि आप slim fit और sweetheart neckline की maxi dresses purchase करो बहुत ही ज़्यादा attractive लगता है और neckline ना काफी खुबसूरत लगती है वो आपका हर season और हर occasion पर परफेक्ट मैच होता है 4. jumpsuit Take your birthday to the next level with a slick and sexy jumpsuit मैं आपको काऊंगी कि आप jumpsuit जरूर से purchase करो और jumpsuit आजकल बहुत ही जादा trend में है तो आप jumpsuit अगर वियर करते हो तो आप काफी comfortable भी रहोगे और आपका लुप भी awesome आएगा whether it's from denim, cotton, leather, कोई फ़क नहीं पड़ता आपको ये cute dress हर season के लिए best रहेगी इसको आप pair up कर सकते हो एक belt back के साथ और एक stunning six heels के साथ heels के साथ jumpsuit का combination काफी जादा अच्छा लगता है और if you feel little wild then choose bright colors like pink, yellow, gold, blue और अगर आपको classy look देना है then go for black, charcoal, navy blue ये सारे color आपको काफी जादा classy look देंगे fifth is suit make a serious statement with a bold suit I suggest कि आप bright colors purchase करो neon आजकल बहुत ही जादा चल रहा है तो आप लोग नियोन color purchase कर सकते हो pink color purchase कर सकते हो red color purchase कर सकते हो और I suggest कि आप textured वाले suits purchase करो वो भी आजकल बहुत ही जादा trend में चल रहे हैं और आपके look को भी बहुत ही जादा fabulous बनाते हैं और मैं आपको कहूंगी avoid your regular outfit अपने regular outfits को पूरी तरह से avoid करें make your birthday impactful यार एर में एक बार ही आपका बर्दे आता है बर्दे पर आपको impactful लगना ही चाहिए शर्ट और ब्लेजर को पेर अप करें बहुत ही जादा अच्छा लगता है ब्लेजर आपकी bright color के होनी चाहिए और शर्ट जो है अगर आप white भी पहनते हो या black भी पहनते हो वो भी बहुत ही जादा अच्छा लगता है बट make sure कि आप ब्लेजर और जैकेट में डबल साइडेट टेप लगा करके उसको अपने प्लेस पे ही रखें ने तो इधर उदर अगर होता है न तो आपका पूरा लुक खराब होता है पहले से आप उसको सेट करके रखो ताकि आप पूरे पाटी भर full to enjoy कर सको और काफी अ बर्दे गल को गाउन तो वियर करना ही चाहिए मेरे अकॉर्डिंग तो आपको केक कटिंग के टाइम पे पॉफिक गाउन प्रिल वाला गाउन जरूर प्यार करना चाहिए उसे काफी जादा खुबसूरत लोक आता है उसके नीचे आप एक चंकी बूट्स वियर करो वह तो आपको शोस्टॉपर लगना ही चाहिए तो आपको एक स्लीक एंड सेक्सी सा आउटफिट वियर करना चाहिए जिससे कि आप दान्स प्लोर से लेकर के डिनर तक बहुत ही जादा फाबुलस लगो काफी सेक्सी लगो तो उसके लिए आप मिनी रिसेस विद ओवर साइज ब्लेजर पहनों वह बहुत ही जादा अच्छा लगता है और अगर विंटर में आपका बर्दे आ रहा है तो विंटर के लिए तो पर्फेक्ट मैच होता है यह अपको थंड से पूरी तरह से बचा के रखता है और आप इसमें भी ना ब्राइट कलर पर्चेस करो लाइक ब् करने के लिए एक सिंपल एर रिंग और सिंपल नेकलिस पहनो और बूट्स और हाई हील के साथ पेर अप करो जो कि बहुत ही जादा अट्राक्टिव लग देता है और नेक्स रम बात करेंगे प्लस साइज की गर्ल्स के लिए आपका बर्दे है तो आपको भी ओविसली बहुत ही जादा फैबुलस लगाएगा और अगर स्प्रिंग सीजन के बात करते हैं यू के विए पैंसिल स्कूर्ट विट ब्लोइंग ब्लाउस और आप पैटर्न और फैब्रिक को मिक्स और माच करके पहनो ना तो वो भी आपको एकदम स्टेटमेंट लोग देता है और को कम्प्लीट करने के लिए आप ओवर साइज बेल्ट वियर कर सकते हो और अलसो चूज पॉप अपप कलर्स लाइक यलो यलो सूट अगर आप वियर करते हो ब्लाक टॉप के साथ या वाइट टॉप के साथ ना तो वो भी आपको अट्राक्टिव बनाता है बट मेकप और मैक्सी स्कर्ट में से कौन सी स्कर्ट वियर करनी है डिपेंस ओन यूर वेदर तो आप कोई भी स्कर्ट पहन सकते हो बट इसकर्ट चोए न वो फ्लेयर वाली वो तो वो बद्दे में काफी साथ अच्छी लगती है और थोड़ी सी टेक्शूर्ड और प्रिंटेड होग वाइट टी-SHIRT विथ ब्लाक मीनी कष्ट और पेर विद दा नी लेंध बूट नी लेंथ के बूट्स वो आपके लुट को पूरी तरे से पॉर्फेक्क बनाते हैं तो आप टी शिर्ट और पैंसल स्कर्ट के साथ नी लेंध तक की बूट वियर करो वो आपके लुप काफी बहुत ही जादा अट्राक्टिव बनाते हैं और अपी गॉचिस लगोगे अब बात करते हैं अपने 10th point की 10th is trouser and shirt trouser and shirt is a perfect match for lunch date wear a cute pair of trouser and shirt आप हाइवेस्ट के classic pants भी वियो कर सकते हो leather और metallic fabric के और funny textured print पे वो भी बहुत ही जादा आपके look को attractive बनाएगा figure elongate के लिए आप slim fit के tops wear कर सकते हो और अगर आप shirt भी wear कर रहे हो तो shirt को आप tuck in करके wear कर सकते हो और statement belt भी use कर सकते हो उससे भी आपका look कापी अच्छा लगेगा and choose a chunky sneakers and statement heels to complete your look और अपने birthday पे आप चार चान लगाने वाली हो so that's it for today's video I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो helpful रहा होगा अगर आप लोगों कोई वीडियो अच्छा लगाओ तो please like करें अपने दोस्तों क साथे से share करें और कोई भी queries हो तो आप मुझे comment section में पूस सकते हो मैं as soon as possible उसका reply करने का try करूंगी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए thanks for watching bye bye